गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं doctor Manish Dudi, team CLC Sikar. आज अपन बात करें दंगल07 में केमिस्ट्री इनऑर्गेनिक के बारे में बात करते हैं। पहला क्वेश्चन है वो क्या है, ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पर है। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से हर साल एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आते हैं बिल्कुल। Which of the following is not optically active, कौन सा ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है। देखो बेटा, पहली कंडीशन क्या बन रही है, एम ए ए का क्यूब बन रहा है, ये ऑप्टिकली एक्टिव होता है, ये भी ऑप्टिकली होगा, ये भी ऑप्टिकली। अब ये इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी से उठाकर दिया हुआ है कि इसकी जो सिस फॉर्म होती है, इसकी जो सिस फॉर्म होती है वो ऑप्टिकली एक्टिव होती है, सिस फॉर्म होती है वो ऑप्टिकली एक्टिव मिलेगी अपने को, और ट्रांस फॉर्म है, ये सिस फॉर्म है, ये ऑप्टिकली एक्टिव मिलेगी अपने को, ठीक है, और ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं मिलेगी। Not optically active पूछा है, ट्रांस में क्या होगा, ट्रांस ये हो जाएगी इसकी एम सी एल और सी एल एक दूसरे के सामने सामने आ गए। बेटा जहां भी आपको आमने सामने सेम मिलता है वो ऑप्टिकली एक्टिव कभी भी नहीं होगी। ये तो ऑप्टिकली एक्टिव होगा सिस वाला, परंतु ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा, तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट बात करते हैं, क्या titanium plus three, cobalt plus three, F E plus two and copper में से कौन सा आयन उच्च चक्रण तथा निम्न चक्रण का निर्माण नहीं करता। देखिए बेटा जी, टाइटेनियम में कितने हुए, टाइटेनियम में अपने पास प्लस तीन कर दिया, एक इलेक्ट्रॉन हुआ। ये D one, D two, D three वाले जो होते हैं हमेशा निम्न चक्रण की बातें करते हैं, मतलब अंदर वाले डी ही यूज करते हैं। ऐसी बात करें तो कॉपर प्लस टू है, इसमें डी नाइन आ गया, ठीक है, तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ कि copper plus two and titanium plus three है, ये दोनों का निर्माण नहीं करते, आंसर आ जाएगा फोर्थ। ये भी कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री से क्वेश्चन है। V C O six and V C O six minus one में वी सी दूरी क्रम से होगी। देखो बेटा, मेटल और कार्बन की दूरी बीच में बात करें तो नेगेटिव चार्ज बढ़ने पर, नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा तो बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा, बढ़ जाएगा, बॉन्ड लेंथ क्या होगी, घट जाएगी, और बॉन्ड एनर्जी क्या होगी, बढ़ जाएगी। नेगेटिव चार्ज इंक्रीज होने पर क्या होगा, metal carbon bond length, bond order बढ़ जाएगा, बॉन्ड लेंथ घट जाएगी, बॉन्ड एनर्जी बढ़ जाएगी। तो अपन देखते हैं यहां नेगेटिव चार्ज ज्यादा है इस पर, तो इसकी बॉन्ड लेंथ क्या होगी, कम होगी। तो ऐसा ऑप्शन ढूंढे जो पहला ज्यादा और दूसरा कम हो, तो ऐसा ऑप्शन आ जाएगा अपने पास थर्ड आंसर आ जाएगा अपना थर्ड। नेक्स्ट बात करें कि जब एफ ई ओ थ्री की अशुद्ध अशुद्धि अधिक्य में होती है तो बॉक्साइट के सांद्रण में किसका यूज किया जाता है बेटा, बेयर रिएजेंट का। ये तो आपको याद रखने वाली बात है कि बेयर का यूज किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं, किस संक्रमण धातु का गलनांक न्यूनतम होगा। बेटा बात करें गलनांक की बात करें, जिंक कैडमियम मरकरी का अपनी सीरीज में सबसे कम होता है, तो इसमें बात करें यहाँ सबसे कम किसका मिलेगा अपने को, एच जी का मिलेगा, याद रखने वाली बात थी।
फास्फोरस अम्ल को गर्म करने पर उत्पाद, बेटा जी फास्फोरस अम्ल जो होते हैं विषमानुपातीकरण विक्रिया प्रदर्शित करते हैं, ये फास्फोरस एसिड, इसको गर्म करेंगे तो अपने को क्या मिलता है, एक तो फॉस्फोरिक एसिड मिलता है और साथ में फॉस्फीन मिलती है। क्या मिलती है? Phosphine. Phosphoric acid and phosphine मिलती है, तो आंसर आ जाएगा first phosphoric acid and phosphine. 57 number question में देखते हैं, ये भी ये किसका है, मेटलर्जी का क्वेश्चन है। सूची फर्स्ट के साथ सूची सेकंड का मिलान कीजिए बेटा। निकल का काफी फेमस प्रोसेस है, ये काफी बार पूछ लेता है, मोंड प्रोसेस। कौन सा प्रोसेस? मोंड प्रोसेस। तो ए में थर्ड, दो में है अपने पास। जिंक के लिए बात करें, जिंक में बात करें प्रभाजी आसवन या अपन बोल रहे हैं डिस्टिलेशन, डिस्टिलेशन इसके लिए किया जाता है। तो ए का थर्ड एंड बी का फोर्थ, ऐसा एक ही ऑप्शन में है तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। सी का सेकंड आ जाएगा इलेक्ट्रोलाइसिस, क्योंकि इलेक्ट्रोलाइसिस किसका करते हैं, जो अच्छे अपचायक होते हैं उनका इलेक्ट्रोलाइसिस किया जाता है। तो कॉपर, कॉपर का क्या करते हैं, पोलिंग वगैरह करते हैं, तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। अम्लीय सामर्थ्य का सही क्रम नहीं है, सही क्रम नहीं है। हाइड्रा एसिड के लिए बात करें टॉप टू बॉटम जाते हैं, एसिडिक नेचर इंक्रीज होती है, तो बिल्कुल बात सही है। ऑक्सी एसिड के लिए बात करें तो टॉप टू बॉटम जाने पर एसिडिक नेचर डिक्रीज होती है, तो अपना आंसर आ जाएगी गलत है, तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड। सूची फर्स्ट को सेकंड से सुमिलित करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। एन एस थ्री, बेटा ये किसका बात कर रहा है, क्वथनांक का बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, क्वथनांक। क्वथनांक में बेटा एस बी एस थ्री का सबसे ज्यादा होता है, फिर एन एस थ्री का, क्योंकि एन एस थ्री में वीक हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, फिर ए एस एस थ्री का, फिर पी एस थ्री का। किसका? पी एस थ्री का। तो सबसे ज्यादा किसका मिलेगा अपने को, एस बी एस थ्री का सबसे ज्यादा कौन सा है, 240। तो फर्स्ट का फोर्थ आ जाएगा, नहीं सॉरी अमोनिया का सेकंड टाइप मिलेगा, फर्स्ट का फर्स्ट का फर्स्ट, फर्स्ट का फर्स्ट, पी एस थ्री सबसे कम आएगा, देख लीजिए। तो बी का सेकंड, सी का फोर्थ थर्ड आ जाएगा और डी का फोर्थ आ जाएगा। ऐसा सेम टू सेम वही पहला किसमें दे रखा है, फर्स्ट में दे रखा है, अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट, क्योंकि इसमें वीक हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। जबकि मेल्टिंग पॉइंट की आप बात करो, मेल्टिंग पॉइंट पैकिंग कैपेसिटी पर डिपेंड करता है। तो मेल्टिंग पॉइंट में अपने क्या आएगा, N S three, S B S three, A S S three and P S three. ये मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर है बेटा, याद रखना इन दोनों को। ये मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर है और ये किसका है, बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं। तापीय स्थायित्व के बढ़ते हुए क्रम की पहचान कीजिए। बेटा कार्बोनेट मल्टी एटॉमिक जितने भी हैं उनका तापीय स्थायित्व वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर क्या होता है, डिक्रीज होता है। तो सबसे ज्यादा किसका होगा, S R C O three, C A C O three, M G C O three and B E C O three. तो यहाँ ऑर्डर देखें, सबसे ज्यादा S R C O three, first का सबसे ज्यादा, तो इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछ रहा है तो अपने आ जाएगा फर्स्ट का सबसे ज्यादा, फिर अपना आ जाएगा थर्ड, फिर अपना आ जाएगा सेकंड, सेकंड आंसर आ जाएगा अपना। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं निम्नलिखित में कौन सा ऋणायन ऑक्सीकरण अपचयित हो सकता है। बेटा जो अपनी इंटरमीडिएट ऑक्सीडेशन स्टेट में है उसी का ही ऑक्सीकरण अपचयन पॉसिबल है, बाकी पॉसिबल नहीं है। कोई अपनी नेगेटिव मैक्सिमम है या कोई, कोई अपनी पॉजिटिव मैक्सिमम है। यहाँ बात की प्लस सिक्स, सॉरी हाँ प्लस सिक्स, प्लस फाइव और प्लस फाइव में यहाँ पर इंटरमीडिएट ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि अभिकारक उत्पाद को मिलान कीजिए, लेड नाइट्रेट एनसीईआरटी से उठाया गया बेटा, यहाँ पर क्या बनती है, NO2 gas बनती है, नाइट्राइट, नाइट्रेट आ जाता है, यहाँ पर अपने पास N2O बनती है, यहाँ पर अपने पास N2 मिलेगी और यहाँ पर अपने पास NO मिलेगी। तो मिलान कर लीजिए, P का मिलेगा अपने पास सेकंड, P का सेकंड, ठीक है, Q का अपने पास मिलेगा, Q का मिलेगा फोर्थ, P का सेकंड, Q का फोर्थ, R का फर्स्ट, आंसर आ जाएगा फर्स्ट। अपना आंसर कौन सा आ जाएगा फर्स्ट, इनका मिलान करोगे आप आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, अब लास्ट में अपने क्वेश्चन दे रखे हैं, ये फिजिकल ऑर्गेनिक के आ गए हैं। संकुलायन एफ ई सी एन का होल सिक्स, इसमें बात करें, इसमें देखा डी सिक्स है बेटा, यहाँ क्या है डी सिक्स है, प्लस टू में है तो डी सिक्स है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो पेयरिंग हो जाएगी, पेयरिंग हो जाएगी तो क्या बन जाएगा D two S P three hybridisation हो जाएगा और निम्न चक्रण का और का और प्रतिचुंबकीय डायमैग्नेटिक हो जाएगा, आंसर आ जाएगा first. Xenon F two, xenon F four, xenon F six, hybridisation बताना है। जीनोन एफ टू में कौन सा हो गया अपने पास एस पी थ्री डी हो गया, इसमें हो जाएगा अपने पास S P three D two और इसमें हो जाएगा S P three D three, तो आंसर आ जाएगा सेकेंड। डाइबोरेन, डाइबोरेन में क्या है बेटा, डाइबोरेन की स्ट्रक्चर बनाए, B boron H H H यहां से लेकर यहां तक की बात करें, three centre two electron bond, कौन सा, three centre two electron bond, तो ये दो हो गए सेतु हाइड्रोजन के साथ अपने, दो सेतु हाइड्रोजन परमाणु तो चार सीधे वाले हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित होते हैं, तो अपना आंसर आ जाएगा second, two bridge hydrogen atom and four terminal hydrogen atom, दो ब्रिज वाले आ गए और फोर कैसे आ गए, टर्मिनल आ गए। नेक्स्ट बात करते हैं, कह रहा है कि डायामैग्नेटिक कौन से मॉलिक्यूल्स हैं, इसमें ये पैरामैग्नेटिक हो गया, ठीक है, इसमें बात करें ये पैरामैग्नेटिक हो गया, यहां बात करें N two and F two, यहां भी कौन आ गया, ये पैरामैग्नेटिक आ गया, तो कैसा है, only N two and F two कैसे हैं, पैरामैग्नेटिक है, कैसे है, पैरामैग्नेटिक, सॉरी डायामैग्नेटिक है N two and F two, इसमें पैरामैग्नेटिक ये आ गया, इसमें ये आ गया, इसमें ये आ गया, तो अपना आंसर आ जाएगा N two and F two. कह रहा कि which among the following gives nitrogen on heating, अभी बात की अपन ने, इसको गर्म करेंगे तो अपने को क्या मिल जाएगी, एन टू गैस मिलती है, ठीक है, तो आंसर आ जाएगा अपना फोर्थ। ये तो फिजिकल CHEMISTRY के आगे बेटा अपना NEET लेवल का सारा का सारा पेपर था, पूरा पूरा हर टॉपिक से क्वेश्चन लिए गए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट दंगल में, आज के लिए इतना ही, thank you.
Hello बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं सब बढ़िया होंगे। तो आपके दंगल 7 का सॉल्यूशन आज हम देखने जा रहे हैं, जिसमें फिजिकल CHEMISTRY वाला पोर्शन हम डिस्कस करेंगे। उम्मीद करते हैं आपने पेपर जो है बहुत ही अच्छा किया होगा। पेपर पूरा एनसीईआरटी Best था। एक एक क्वेश्चन जो है वो हम लेते हैं। देखिएगा, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 63, एक उपकोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या निम्न द्वारा निर्धारित की जाती है। Maximum number of electron in a subshell of an atom is determined by the following. ठीक है, देखो कि उपकोष, जैसे अगर बात करें हम एस उपकोष की, तो एस उपकोष में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन होते हैं 2। पी सबशेल है तो पी सबशेल में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन हम भरते हैं कितने, 6। डी में जो है वो मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन हम भरते हैं कितने, 10। ठीक है, तो आपको जो है मैक्सिमम इलेक्ट्रॉनों की संख्या ये याद रखने वाला क्वेश्चन है, फोर एल प्लस टू जो है वो आपको ध्यान में इसमें रखना है। अब यहां पर जो है वो इसके लिए अगर हम बात करें एल की वैल्यू 0, 1 और ये 2, आप एल की वैल्यू रख के देखो, अगर ये फॉर्मूला सेटिस्फाई हो रहा है तब तो ठीक है, अदरवाइज जो है ये आंसर क्या होगा, गलत होगा। तो एक उपकोष में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन तो हम देंगे फोर एल प्लस टू से। इसके अलावा जो अगर आपको पूछे कि एक जो अपने पास उपकोष होता है उसमें अधिकतम कक्षकों की संख्या कितनी होती है, तो अधिकतम कक्षकों की संख्या होती है भैया टू एल प्लस वन, और एक कक्षक में 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए जो मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे two into two L plus one. तो आप इसको जो है वो इस फॉर्म में भी लिख सकते हो। क्लियर है बात? तो उम्मीद करते हैं आपने क्वेश्चन ठीक किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 64 देखिएगा, ये आपको बोल रहा है जल के अणुओं की संख्या निम्न में अधिकतम है, the number of water molecules is maximum in. ठीक है, आपको पता होना चाहिए, इस तरह के क्वेश्चन जो है NEET में अक्सर पूछे जाते हैं। तो जल के 18 अणु, भैया यहां पर तो अणुओं की संख्या ही कितनी है, 18 है।
18 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर, तो यहाँ पर मॉलिक्यूल्स तो कितने हैं, 18 है। फिर अगर यहाँ पर देखें 1.8 ग्राम ऑफ वाटर, तो सबसे पहले हम जो है इसमें मोल पता कर लेते हैं। तो मोल निकालने का तरीका हमारा ये है, given mass upon molar mass, तो नंबर ऑफ मोल आएंगे कितने, 0.1। तो मॉलिक्यूल जो है वो हमारे पास आ जाएंगे, मॉलिक्यूल्स कितने आएंगे, 0.1 Na, इतने मॉलिक्यूल जो है वो निकल के यहाँ पर आते हैं। फिर 18 ग्राम ऑफ वाटर, तो यहाँ पर अगर मैं मोल निकालूंगा तो मोल निकालने का तरीका हमारे पास क्या रहेगा, given mass upon molar mass बोले तो 1, और एक मोल में मॉलिक्यूल होते हैं कितने, Na, तो यहाँ पर मॉलिक्यूल है हमारे पास कितने, Na, और ये दिया 18 मोल्स ऑफ वाटर, और 18 मोल्स का मतलब जो है मॉलिक्यूल्स कितने आ गए भैया जी, 18 Na। तो सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल जो है वो किसमें है, 18 मोल वाटर में। क्लियर है बात? तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन आपने ठीक किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं भैया। रेडॉक्स का क्वेश्चन है, बैलेंसिंग का क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। निम्न संतुलित रासायनिक अभिक्रिया में ये एक रिएक्शन आपको दिए, ए बी सी डी आपको क्रमशः पूछे हैं, ठीक है ना, ए बी सी और डी आपको पूछे। तो देखो जरा कि ये एक रिएक्शन है, I O three minus plus I minus is converting into I two, ये रिएक्शन है। H plus को जो है इसलिए इंडिकेट किया गया ताकि जो है वो हमें, अ, मीडियम का जो है वो एसिडिक मीडियम यहाँ पर सिलेक्ट करता है। आप देखो यहाँ पर जो है ये प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट में, ये माइनस वन में, ये जीरो में, तो प्लस फाइव से जो है वो ये चला गया किसमें, जीरो में, इसने कितने का चेंज किया, 5 का। माइनस वन से ये जीरो में चला गया, इसने 1 का चेंज किया, तो इसके चेंज को इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं और इसके चेंज को इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हम ये बोलेंगे I O three minus plus five I minus is converting into I two. अब ये जो इनके कोएफिशिएंट है ये तो हो गई है फिक्स, अब जो भी चेंज करेंगे हम इस तरफ करेंगे। आप देखो टोटल जो आयोडीन कितने हो गए, 6 हो गए, तो यहां पर 3 लगाना पड़ेगा। फिर इसके बाद में ऑक्सीजन चेक करते हैं तो इधर 3 ऑक्सीजन है, तो इधर मेरे को जो है वो थ्री एच टू ओ लगाना पड़ेगा कि ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए क्या ऐड करते हैं, वाटर मॉलिक्यूल ऐड करते हैं। फिर जो इस तरफ जो मेरे को छह एच प्लस ऐड करना पड़ेगा। आप देखो अगर आपने सब कुछ सही किया होगा तो लास्ट में चार्ज को बैलेंस करने की जरूरत नहीं है, चार्ज अपने आप क्या हो जाता है, बैलेंस हो जाता है। इसको हम ऑक्सीडेशन नंबर मेथड बोलते हैं। आपने अगर थोड़ा भी पढ़ा हो तो, तो इधर जो है टोटल चार्ज देखो, ये तो हो गया प्लस का 6, ये हो गया माइनस का 1 और ये हो गया माइनस का 5, यानी ओवरऑल चार्ज कितना हो गया, ये चार्ज हो गया 0, और दूसरी तरफ भी चार्ज कितना है, 0। अब कोएफिशिएंट चेक करते हैं, तो भैया आई ओ थ्री माइनस का कोएफिशिएंट है 1, जो कि 1 है, आई माइनस यानी ए, तो ए is equal to तो आ गया कितना अपने पास 5, आई माइनस फाइव है, और बी एच प्लस जो है वो अपने पास आ गए 6, तो यानी बी की वैल्यू आ गई कितनी 6। फिर सी वाटर मॉलिक्यूल का कोएफिशिएंट सी है, तो यानी सी की वैल्यू आ गई कितनी 3, और फिर डी, डी जो है वो अपने पास आई टू है, तो आई टू आ गए कितने 3, तो यानी कि ए बी सी डी की वैल्यू अपने पास होगी 5 6 3 3, यानी कि option number first is correct. तो उम्मीद करते हैं आपने क्वेश्चन ठीक किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अपने पास है भैया 66, देखिएगा जरा।
कि एसटीपी पर 0.50 मोल H2 गैस तथा 1 मोल हीलियम गैस, ठीक है, कि औसत गतिज ऊर्जा समान होगी, का आणविक वेग समान होगा, का आयतन समान आयतन ग्रहण करेगी, कि समान निसरण दर होगी। क्वेश्चन है STP, at STP 0.5 mole of H2 and 1 mole of helium gas. देखो ये भी एसटीपी पर है और ये भी एसटीपी पर ही है। हैव इक्वल एवरेज, भैया देखो इक्वल एवरेज काइनेटिक एनर्जी का मतलब होता है काइनेटिक एनर्जी फॉर 1 मोल, के काइनेटिक एनर्जी ऑफ 1 मोल। और आपको पता होना चाहिए kinetic energy is the function of only on absolute temperature, यानी काइनेटिक एनर्जी जो है वो केवल और केवल टेम्परेचर का फंक्शन होती है, कैपिटल टी का फंक्शन होती है, तो ये टी पर ही डिपेंड करती है। एवरेज काइनेटिक एनर्जी में आपने एवरेज लगा दिया, यानी वो 1 मोल को डिफाइन करेगी 1 मोल के लिए, और 1 मोल की है यानी इसके लिए भी 1 मोल, इसके लिए भी 1 मोल, तो दोनों की 1 मोल की काइनेटिक एनर्जी जो है वो अगर टेम्परेचर सेम है तो दोनों के लिए क्या रहेगी, सेम ही रहेगी। क्लियर है बात? हैव इक्वल मॉलिक्यूलर स्पीड, भैया मॉलिक्यूलर स्पीड इक्वल कैसे हो सकती है? क्या मॉलिक्यूलर स्पीड तो जैसे मान लो वी आर एम एस है तो ये हम कैसे निकालते हैं, under the root three R T by M. तो टेम्परेचर दोनों का समान है, ठीक है, लेकिन भैया दोनों का मोलर मास तो अलग अलग है, तो इनकी मॉलिक्यूलर स्पीड तो इक्वल हो ही नहीं सकती। ऑक्यूपाई इक्वल वॉल्यूम, भैया मोल अलग अलग होने की वजह से वॉल्यूम भी जो है वो इक्वल नहीं हो सकता। इसका वॉल्यूम तो होगा कितना 22.4 लीटर और इसका वॉल्यूम हो जाएगा कितना 11.2 लीटर, ठीक है। हैव इक्वल इफ्यूजन रेट, और आपको पता है कि रेट ऑफ इफ्यूजन या रेट ऑफ डिफ्यूजन जो है वो अंडर द रूट एम के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, तो यहां पर भी दोनों का एम अलग अलग है, तो option number first is correct. तो कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट आपने सही लगाया होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 67 देखिएगा, एक रिएक्शन आपको दे रखी है, यहाँ डेल्टा एच ये जो है ये पॉजिटिव है भैया, प्लस 99, ठीक है, तो ये जो है प्लस 99 किलो जूल आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो अब आपको बोल रहा है अग्र अभिक्रिया की मात्रा को निम्न द्वारा बढ़ाया जा सकता है, यानी कि फॉरवर्ड रिएक्शन को आपको क्या करना है, बढ़ाना है, फॉरवर्ड रिएक्शन का एक्सटेंट जो है वो बढ़ाना है, रिएक्शन को आगे की तरफ लेके जाना है। तो the extent of forward reaction can be increased by, ठीक है, तो आगे की तरफ लेके जाने के लिए पहला है रिमूविंग SO2। भैया SO2 को अगर आपने हटाया तो रिएक्शन किधर आएगी, पीछे की तरफ आएगी। यूजिंग ए कैटलिस्ट, भैया कैटलिस्ट जो है वो कभी भी रिएक्शन में एक्सटेंट को नहीं बढ़ाता है, वो केवल फॉरवर्ड और बैकवर्ड डायरेक्शन, बैकवर्ड डायरेक्शन की रेट को चेंज करता है, और जिस स्पीड से फॉरवर्ड की रेट को बढ़ाता है ठीक उसी स्पीड से बैकवर्ड की रेट भी बढ़ती है, है ना। या अगर फॉरवर्ड की रेट कम हो रही है तो जो है वो बैकवर्ड की भी रेट कम होती है। राइजिंग द टेम्परेचर, भैया देखो डेल्टा एच पॉजिटिव है यानी कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में एंडोथर्मिक है, और तो बैकवर्ड में कैसी होगी, एक्सो होगी। तो टेम्परेचर अगर बढ़ाऊंगा तो मुझे पता है रिएक्शन किधर जाती है, एंडो की तरफ ही जाती है, तो यानी कि ये ठीक हो जाएगा राइजिंग द टेम्परेचर. प्रेशर को कम अगर करेंगे तो भैया प्रेशर बढ़ाने पर रिएक्शन किधर जाती है, आगे की तरफ जाएगी, यानी जिधर गैसियस मॉलिक्यूल कम होंगे उधर जाएगी। तो प्रेशर कम कर दिया अगर आपने तो किधर आ जाएगी, पीछे की तरफ आ जाएगी। तो इसमें ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। उम्मीद करते हैं आपने सही किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 68 देखिएगा।
कि जल में BaSO4 की विलेयता दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर इतनी ग्राम पर लीटर है तो विलेयता गुणनफल का मान होगा कि the solubility of BaSO4 in water is 2.42 into ten to the power minus three gram per litre. ये ग्राम पर लीटर दे रखी है, तो अब इसके लिए केएसपी, तो पहली बात तो इसके लिए केएसपी होगा भैया एस स्क्वायर, लेकिन ये सॉल्युबिलिटी जो होती है ये होती है मोल पर लीटर में, तो इसको आपको मोल पर लीटर में बदलना पड़ेगा। 2.42 divide by 2.42 into ten to the power minus three divide by ये हमारे पास जो है वो कितना है, इसका मोलर मास आपको दे रखा है कितना 233। तो ये अब हमारे पास आ गई किसमें, मोल पर लीटर में, और इसका करना है भैया हमें स्क्वायर, तो ten to the power minus three divide by two thirty three, और इसका जो है वो मैं कर देता हूँ क्या, स्क्वायर कर देता हूँ। तो जब स्क्वायर करूंगा तो ये आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली अपने पास ten to the power minus, तो इसका स्क्वायर करोगे तो ये आएगा दस की घात माइनस छः, ओके दस की घात माइनस पाँच, और ये इससे कैंसिल होगा लगभग एक पॉइंट जीरो तीन, तो एक पॉइंट जीरो तीन का स्क्वायर करोगे तो वन पॉइंट जीरो एट, और ये दस की घात माइनस पाँच आया ना, तो गुणा दस की घात माइनस दस, ऐसा कोई ऑप्शन जो है वो अगर अपने पास है तो ये ठीक है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर अपने पास 68, 68 के बाद में 69, निम्न में से कौन सा फ्लोरो यौगिक लुईस क्षार की भांति व्यवहार करेगा? Which of the following fluoro compound is most likely to behave as Lewis base? तो लुईस बेस क्या होता है भैया, जिसके पास जो है वो जो लोन पेयर दे सकता है वो लुईस बेस होता है। बी एफ थ्री बोरोन तो ऑलरेडी जो है वो इलेक्ट्रॉन न्यून है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, डेफिशिएंट है। कार्बन के पास यहाँ पर कोई लोन पेयर नहीं है, सिलिकॉन के पास खुद के पास वैकेंट ऑर्बिटल है, फॉस्फोरस के पास जरूर जो है वो एक लोन पेयर होता है, और फ्लोरीन आपको दे रखा है, तो ये हो सकता है लुईस बिहेव की तरह जो है वो बिहेव करे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, तो क्वेश्चन नंबर 17 देखिएगा, 17 नंबर क्या कह रहा है कि 16 ग्राम ऑक्सीजन को 300 केल्विन ताप पर समतापीय रूप से 5 डेसीमीटर क्यूब आयतन से तब तक प्रसारित किया जाता है जब तक कि इसका आयतन 25 डेसीमीटर क्यूब ना हो जाए, तो प्रक्रम में किया गया अधिकतम कार्य क्या होगा? देखो जी कि प्रक्रम में किया गया the maximum work done आपको पूछा है, तो मैक्सिमम वर्क डन के लिए पहली बात तो ये प्रोसेस है रिवर्सिबल, ठीक है। प्रोसेस कैसा हो गया अपने पास, रिवर्सिबल प्रोसेस है, ठीक है। और फिर जो है ये कैसा है, प्रसार कार्य है, तो रिवर्सिबल और दूसरा जो है वो आपको समतापीय दे रखा है, यानी कि आइसोथर्मल प्रोसेस है। और रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस की अगर हम बात करें तो W निकालने का तरीका होता है minus two point three zero three, और ये आ जाता है एन आर टी, और ये आ जाता है log V two by V one. तो रख देते हैं minus two point three zero three, N की वैल्यू जो है वो आपको दे रखी है 16 ग्राम ऑक्सीजन का मतलब हो गया वन बाई टू, और नीचे जो है जूल दे रखा है तो यानी आर की वैल्यू ट्वेंटी फाइव बाई थ्री ले लेंगे, और फिर टेम्परेचर जो है आपको 300 केल्विन दे ही रखा है लॉग we to. तो इनिशियली जो है वॉल्यूम अपने पास 5 डेसीमीटर क्यूब है ना, फिर 25 कर दिया तो ट्वेंटी फाइव बाई फाइव, ये कैंसिल हो गया 5 टाइम्स, ये 100 टाइम्स जाएगा, ठीक है। और ये आ जाएगा भैया अपने पास जो है वो minus two point three zero three into one point, one by two, और ये आ गया 2500, और ये जो है वो अपने पास एक तरीके से है कि भाई अच्छा जब तक कि इसका आयतन 25 डेसीमीटर क्यूब ना हो जाए 5 से, बिल्कुल प्रसार ही हो रहा है एक तरीके से, जो वो एक्सपेंशन ही हो रहा है, तो ये आ जाएगा 0.7। अब आपको पूछा है देखो जरा कि प्रक्रम में किया गया, किया गया अधिकतम कार्य क्या होगा। तो किया गया कार्य आपको पूछा, आप कहोगे सर ये तो नेगेटिव आएगा, जबकि नेगेटिव जैसा कोई साइन यहाँ पर तो है ही नहीं। तो भैया इसने जो है वर्क डन पूछ लिया ना कि वर्क डन बाय गैस, ठीक है ना, तो वर्क डन बाय गैस बोल दिया है, तो यानी कि इस वर्ड में माइनस इंक्लूड हो चुका है, तो यहाँ पर केवल आपको क्या बताना है, मैग्नीट्यूड ही बताना है। क्लियर है बात? तो मैग्नीट्यूड जब बताओगे तो ये 2500 है, तो ये हमारे पास जो है वो अप्रोक्सीमेटली आ जाएगा। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा भैया कितना, दो पॉइंट जीरो एक गुणा दस की घात तीन, और ये किसमें आएगा, जूल में आएगा। इसको आप जब सॉल्व करोगे तो, ठीक है ना, तो option number first is correct. उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट आपने सही किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 71 देखिएगा, आपको क्या कह रहा है कि भैया चार रिएक्शन दिया आपको, ठीक है, तो दी गई अभिक्रिया तथा डेल्टा एच के मानों के आधार पर दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर अभिक्रिया की एंथैल्पी की गणना कीजिए कि for the given following equation and delta H values determine the enthalpy of reaction at 298 kelvin for the reaction. ठीक है, देखिएगा आपको जो है ये एक रिएक्शन दी है और इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच निकालना है। तो इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच निकालने के लिए तीन रिएक्शन और दी है। आप सोचो इन तीनों को कैसे अरेंज करें कि ये वाले रिएक्शन बने। तो इसके लिए आप सबसे पहले सोचता कि इस तरह मुझे चाहिए सी टू एच फोर और सी टू एच फोर मुझे इस रिएक्शन से मिलेगा। तो मैं काम करता हूं, चौथी रिएक्शन को फ्लिप कर देता हूं। तो ये आया सी टू एच फोर, ये gas is converting into two C solid plus two H two और ये गैस। तो फ्लिप करते ही इसका जो डेल्टा एच है ना, ये हो जाएगा माइनस का 52। क्लियर है बात? फिर इसके बाद में जो है वो मुझे इस तरफ चाहिए भैया सी एफ फोर, तो सी एफ फोर मुझे इस वाले रिएक्शन से मिलेगा, लेकिन ये टू सी एफ फोर है तो इस रिएक्शन को दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये आ जाएगा two carbon solid plus four F two gas is converting into two C F two, two C F four gas. तो अब इसका डेल्टा एच जो है वो भी दो से क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। कहने का मतलब माइनस सिक्स एट्टी इंटू टू, तो ये आ जाएगा जीरो माइनस का तेरह सौ साठ। ठीक, फिर इसके बाद में जो है वो हमें चाहिए फोर एच एफ, चार एच एफ की जरूरत है। तो इस वाले रिएक्शन को भी मुझे क्या करना पड़ेगा, दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो दो से मल्टीप्लाई करूंगा तो टू एच टू प्लस ये आ जाएगा two F two gas is converting into four H F gas, और यहां पर जो है वो डेल्टा एच मेरे पास आएगा, दो से मल्टीप्लाई करूंगा तो भैया ये आ जाएगा माइनस का एक हजार कितना, माइनस एक हजार चौहत्तर, ठीक है, हो गया। अब इन तीनों को ऐड करते हैं, तो तीनों को अगर मैं ऐड करूंगा तो देखो जरा H two H two तो क्या हुआ, कैंसिल हुआ, कार्बन सॉलिड कार्बन सॉलिड क्या हो गया, कैंसिल हो गया, और कुछ कैंसिल हो रहा है तो और कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है, तो two C two H four is converting into C two H four plus चार और दो छः, six F two is converting into two C F four plus four H F. देखो जरा ये रिएक्शन बन रही है क्या, जो रिएक्शन हमें चाहिए थी वही बन रही है। तो इसका मतलब यह है कि रिएक्शन को जब ऐड करते हैं तो इनका डेल्टा एच भी क्या होता है, ऐड होता है। तो सबको ऐड कर देते हैं one zero seven four one three six zero और ये आया फिफ्टी टू। तो ये हमारे पास आ जाएगा कितना, छः और पाँच जो है वो अपने पास हो गए ग्यारह, ग्यारह और अठारह को आठों चार दो, चौबीस सौ छियासी आएगा कितना, माइनस का, ठीक है ना, तो माइनस का चौबीस सौ छियासी, option number second is correct. तो ये है भैया क्वेश्चन नंबर अपने पास 71। फिर चलते हैं 72 के पास, देखिएगा क्या कह रहा है, सॉलिड स्टेट का क्वेश्चन है, एक्स प्लस तथा वाई माइनस आयनों की आयनिक त्रिज्याएं, एक्स प्लस की तो इतनी है और वाई माइनस की कितनी है, 216, ठीक है। तो the probable type of structure shown by it, तो कौन सा स्ट्रक्चर जो वो दिखाएगा, देखेगा। तो भैया इसके लिए सबसे पहले जो हम रेडियस रेशियो निकाल लेते हैं, R plus upon R minus, तो one forty six upon two one six, ये आएगा अप्रोक्सीमेटली पॉइंट सिक्स सेवन के आसपास। अब आपको पता होना चाहिए कि अगर radius ratio R plus upon R minus, इसकी वैल्यू जो है वो हम बोलते हैं कि भैया 0.414 से तो ज्यादा हो या फिर 0.732 से बराबर या इससे छोटी हो, इसके बीच में अगर आता है तो वहां पर वॉइड होती है ऑक्टाहेड्रल वॉइड, और अगर ऑक्टाहेड्रल वॉइड आती है तो कोऑर्डिनेशन नंबर 6 और 6 कोऑर्डिनेशन नंबर वाला जो है वो कौन सा होता है, रॉक सॉल्ट होता है, या फिर आप यूं कहो कि जिसमें ऑक्टाहेड्रल वॉइड होती है वो कौन सा होता है, रॉक सॉल्ट होता है, NaCl type crystal होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, 73 देखिएगा कि Ki के एक जलीय विलयन की सांद्रता 1 मोलल है, निम्न में से किस परिवर्तन द्वारा विलयन का वाष्प दाब बढ़ेगा। An aqueous solution is 1 molal in Ki, which change will cause the vapour pressure of the solution to increase. आपको पता होना चाहिए कि भैया किसी भी सॉल्वेंट में, वोलेटाइल सॉल्वेंट में, जब हम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करते हैं तो जितना ज्यादा सॉल्यूट ऐड करोगे वेपर प्रेशर उतना ही कम होता जाएगा। हमें वेपर प्रेशर बढ़ाना है। अगर NaCl इसमें मिला दिया वेपर प्रेशर और कम हो जाएगा, Na2SO4 मिला दिया वेपर प्रेशर और कम हो जाएगा, Ki मिला दिया वेपर प्रेशर और कम हो जाएगा, पानी मिलाओगे सॉल्वेंट का अमाउंट बढ़ाओगे तो वेपर प्रेशर जो है लगातार क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो भैया अब जो है वो हम चलेंगे अगले सेक्शन की तरफ जहां से अपना पार्ट चालू होता है। तो ये है भैया क्वेश्चन नंबर 96, देखिएगा सरफेस CHEMISTRY का क्वेश्चन है। जब तनु AgNO3 को Ki विलयन में मिलाया जाता है तो AgI के धनावेशित सोल का निर्माण होता है। भैया देखो कि AgNO3 को हम मिला रहे हैं किसमें, Ki में, है ना, और यहां पर जो है वो एक्सेस में कौन है, ये एक्सेस में है, और ये एक्सेस में है तो बनेगा क्या, AgI। अब AgI क्या करेगा, पॉजिटिव सोल भी बन सकता है, नेगेटिव सोल भी बन सकता है। तो AgI क्या करेगा, या तो Ag plus या फिर I minus को एब्जॉर्ब करेगा। अब I, Ag plus और I को ही एब्जॉर्ब क्यों करता है, क्योंकि प्रेफरेंशियल एड्सॉर्प्शन होता है, आपको पता होना चाहिए जो प्रेफरेंशियल एड्सॉर्प्शन होता है और उसी आयन का एड्सॉर्प्शन होता है जो इसके साथ कॉमन हो। अब इन दोनों में से सॉल्यूशन में जो एक्सेस में होगा उसका एड्सॉर्प्शन करेगा, और एक्सेस में कौन है, Ag plus access, access में है, तो Ag plus को जो है वो एड्सॉर्ब करके ये जो है पॉजिटिवली चार्ज सोल का फॉर्मेशन करेगा, तो Ag plus का एड्सॉर्प्शन यहाँ पर होने वाला है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, 97, जब एक अभिक्रिया का ताप 7 से 17 तक बदला जाता है तो अभिक्रिया की दर लगभग दुगनी हो जाती है, ठीक है। तो अभिक्रिया का ताप 17 से 27 पर बदलने की दर, अभिक्रिया की 17 से 27 डिग्री बदलने पर अभिक्रिया की दर निम्न गुणांक द्वारा बदल जाएगी। देखो जी, अभिक्रिया की दर कौन से, भैया यहां पर भी टेम्परेचर का डिफरेंस कितना है, 10 डिग्री, और यहां पर भी टेम्परेचर का डिफरेंस 10 डिग्री। और एनसीईआरटी में हमने कहा है या एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि प्रत्येक 10 डिग्री ताप बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर लगभग दुगुनी या तिगुनी हो जाती है, इसने बोला लगभग दुगुनी हो जाती है। तो अगले 10 डिग्री पर भी जो है वो एक तरीके से अभिक्रिया की दर लगभग क्या हो जाएगी, दुगनी हो जाएगी। और लगभग दुगनी का जो है वो एक ही अपने पास ऑप्शन है जो दुगने के सबसे आसपास है, कौन सा, 1.96, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रारूपिक पद के लिए, ये एक प्रारूपिक पद है और इसकी अणुसंख्यता पूछिए। आपको ध्यान होना चाहिए प्रारूपिक पद या जो एलिमेंट्री स्टेप है वो अपने आप में एक एलिमेंट्री रिएक्शन है, और एलिमेंट्री रिएक्शन में मॉलिक्यूलरिटी हम बता सकते हैं। इसकी मॉलिक्यूलरिटी कितनी होगी, एक, क्योंकि एक ही भाग ले रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम मॉलिक्यूलरिटी जो है बता सकते हैं, इसकी अणुसंख्यता कितनी होगी, एक होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 99, 290 केल्विन पर निम्न अर्ध सेलों के मानक अपचयन विभव दिए गए हैं। The standard reduction potential at 298 kelvin, 290 kelvin for the following half reactions are, ठीक है, which is strongest reducing agent. देखो रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है, जो दूसरे का रिडक्शन करे, और दूसरे का रिडक्शन करेगा तो खुद का क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा, और खुद का ऑक्सीडेशन होगा तो भैया आपको पता होना चाहिए ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या होता है। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होता है tendency, tendency to get oxidise, get oxidise, है ना, कि जिसका ओपी ज्यादा होता है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज्यादा होता है, उसके खुद के ऑक्सीडाइज होने की पोटेंशियल, खुद के ऑक्सीडाइज होने की टेंडेंसी ज्यादा होती है। और खुद का ऑक्सीडेशन अगर आसानी से होगा तो दूसरे का रिडक्शन वो आसानी से करेगा, यानी वो उतना ही अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होगा। तो मैं बोलूंगा reducing power, ये प्रोपोर्शनल होगी किसके, ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल के। अब भैया देखो कि इसका जो है वो आपको रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, तो ओपी हो जाएगा अपने पास प्लस का, ये हो जाएगा प्लस का पॉइंट सेवन फोर जीरो, ये जो है वो तो जीरो ही रहेगा, और ये हो जाएगा भैया माइनस का पॉइंट सेवन सेवन। तो जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल सबसे ज्यादा होगा वही अपना आंसर है। और ऑक्सीडेशन पोटेंशियल यहाँ पर सबसे ज्यादा किसका आ रहा है, फिर जिंक का आ रहा है। तो जिंक जो है ना वो सबसे अच्छा यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट होगा। I hope आपको क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो जिंक को आयरन पर जंग लोग, जंग लगने से बचाने के लिए सतहीकरण या कैथोडिक रक्षण के लिए उपयोग किया जाता है। जिंक को जो है वो हम कैथोडिक प्रोटेक्शन या फिर गैल्वेनाइजेशन आप बोल सकते हो कि उसके लिए काम में लेते हैं। कारण क्या है कि भैया देखो जरा, ये आयरन ब्लॉक गैल्वेनाइज करवाते हैं तो इसके ऊपर जो है वो हम क्या करते हैं, जिंक की परत चढ़ा देते हैं। और जिंक की परत क्यों चढ़ाते हैं, क्योंकि अब पहले जिंक ऑक्सीडाइज होगा, और जिंक अगर ऑक्सीडाइज होगा पहले तो भैया आयरन जो है वो अपना क्या रह गया, सेफ रह गया। तो जिंक ऑक्सीडाइज जल्दी हो रहा है। अभी मैंने कहा ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या होता है, टेंडेंसी टू गेट ऑक्सीडाइज। तो इसका मतलब जिंक का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो है वो आयरन से क्या होगा, ज्यादा होगा। इसीलिए आयरन, अ, की बजाय जिंक जो है वो पहले क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है। Option number second is correct. तो I hope आपने पूरा पेपर अच्छे से किया होगा। पूरा पेपर एनसीईआरटी Best है, पूरा पेपर NEET के लेवल को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। और बाकी अगर किसी भी क्वेश्चन में किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो वो आप जो है वो उसमें क्वेश्चन कमेंट में लिखें, आपके डाउट को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। इसके अलावा जो है वो आपके बाकी जितने भी दंगल बचे हैं उन सब के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई। NEET के एग्जाम के लिए जो आपको ऑल the Best, अच्छा करके आना, बढ़िया करके आना, जीत के आना। Thank you.
Hello friends, myself Nadeem, team chemistry. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे दंगल07, जिसमें मैं ऑर्गेनिक का पार्ट आपसे डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 74 से है ऑर्गेनिक का पार्ट। इसमें लिखा है कि in the compound the hybridization of C2 and C3। तो आप सभी को पता है कि अगर डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड का पोजीशन सेम है तो नंबरिंग किधर से करते हैं, इस साइड से, 1 2 3 4। तो C2 carbon का हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, sp2, 1 2 और 3 का कितना हो जाएगा, sp। Answer कौन सा हो जाएगा हमारा, second. Okay, next, the molecule which can not exhibit metamerism. तो देखो मेटामेरिज्म कौन शो करता है, bivalent functional group, trivalent functional group, ये होते हैं। अब देखो ईथर क्या होता है, बाईवेलेंट फंक्शनल ग्रुप होता है, तो ये तो शो कर सकता है। कीटोन भी क्या होता है, बाईवेलेंट फंक्शनल ग्रुप, हमारे पास कार्बन भी है, जितना चाहिए उससे तो ज्यादा ही है। एमीन, एमीन में देखो 1 डिग्री भी हो सकता है, तो 2 डिग्री भी हो ही सकता है इसका, 2 डिग्री हुआ, 3 डिग्री हुआ, ये सभी मेटामेरिज्म शो कर सकते हैं, एक्सेप्ट एल्कीन एंड एल्काइन। तो एल्कीन हमारा जो है वो मेटामेरिज्म नहीं शो करेगा। Yes, next, Which of the following structure of two ethyl two two dimethyl pentane, तो पेंटेन बना लो, one two three four five, two two dimethyl और one two three, one two three पे आना चाहिए इथाइल। अब ऐसा स्ट्रक्चर कौन सा है? हम्म, एक बार इसको चेक करता हूं, सेकंड वाले को। देखो सी एच थ्री हो गया और सी पर दो सी एच थ्री लगा हुआ है, उसके बाद है सी एच, उसके साथ है सी टू एच फाइव, फिर है C H two C H three. तो लोवेस्ट लोकेंट रूल लगाओगे तो इधर से नंबरिंग करोगे वन टू थ्री फोर फाइव या वन टू थ्री फोर फाइव, इधर से भी कर लो, इथाइल तो आएगा ही है। तो थ्री इथाइल अल्फाबेटिकल ऑर्डर में and two two dimethyl pentane, हाँ तो यही आ गया, सेकंड आंसर हो जाएगा। Yes, next, which of the following carbocation has most hydride shifting. तो देखो इसमें तो नहीं होगा हाइड्राइड शिफ्टिंग, because ये आप जानते हो डांसिंग रेजोनेंस होता है इसमें, डांसिंग रेजोनेंस, तो इसमें हाइड्राइड तो नहीं होगा। इसमें देखो हाइड्राइड ही नहीं है पहले तो, यहाँ पे, यहाँ पे हाइड्राइड ही नहीं है। और चलो मान लिया अगर आपने मिथाइल करके भी हाइड्राइड अगर करने की कोशिश किया तो उससे कम स्टेबल कार्बोकेटाइन आ जाएगा, तो भी नहीं होने वाला। अब देखो हाइड्राइड यहां पर है, हाइड्राइड यहां पर है, तो दोनों में शिफ्ट तो होने का चांस है ही, बट यहां पर ज्यादा होगा हाइड्राइड शिफ्ट, because जो ये कार्बोकेटाइन बनेगा वो इस वाले कार्बोकेटाइन से क्या होगा, ज्यादा स्टेबल होगा। ठीक है, तो आंसर कौन सा चला जाएगा, मोस्ट में फोर्थ आंसर चला जाएगा। Next, which is the relationship between following compound, correct, which is the correct ही पूछा है, which is the correct. यहां पे देखिए हिंदी में सही है वैसे तो सही, which is the correct relation, correct है भैया यहाँ पे ना। चलो देखते हैं। तो देखो इसमें कोई भी plane of symmetry, sigma plane of symmetry नहीं है, यहां भी प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है। इसको सही कर लो, थ्री ग्रुप रोटेशन कर दो इसका, पहले सही तो बना लेते हैं एक, एक साइड में C H three B R इधर आ गया, एच इधर आ गया, सी एल इधर आ गया, एच इधर आ गया, सी एच थ्री, इसमें भी सिग्मा क्या है, एब्सेंट, तो कोई भी मीजो तो नहीं हो सकता है ना, ये तो गया। आइडेंटिकल का मतलब होता है सेम, अब सेम देखो कोई है, अच्छा आइडेंटिकल मतलब टू थ्री, टू और थ्री बिल्कुल सेम तो नहीं है, ये देखो ये बी आर इधर है, सी एल इधर है, इसका बी आर इधर, तो ये भी गड़बड़ हो गया। Second and third are diastereomer, ये हो सकता है। देखो सेकेंड और थर्ड ये बना लिया हमने, तो इसमें देखो एक फिक्स है और दूसरा क्या है, अपोजिट, तो ये पॉसिबल है। Second, first and second are enantiomer, enantiomer है ही नहीं, देखो इसका करेक्ट मिरर इमेज ये है ही नहीं ना, तो आंसर कौन सा इसमें चला जाएगा, करेक्ट का सेकंड आंसर चला जाएगा।
Next, sodium salt of, sodium salt of which acid will be needed for the preparation of propane by soda lime reaction. यहां पे भी by soda lime, by soda lime reaction. तो सोडा लाइम रिएक्शन में प्रोपेन बना, ये जानते हो डिग्रेडेशन प्रोसेस होता है, वन कार्बन कम मिलेगा। अब प्रोपेन इसका मतलब एक ज्यादा लेना पड़ेगा इससे, तो ये वाला लेना पड़ेगा कि नहीं लेना पड़ेगा? C H three C H two C H two C O O N A. अब इसमें डाल दो आप soda lime, N A O H plus C A O heat, तो आप जानते हो डी कार्बोक्सिलेशन हो जाता है, तो बनेगा क्या यहाँ पे C H three C H two C H three. Answer कौन सा हो जाएगा अपना? थर्ड आंसर हो जाएगा। Next, match the reaction given in column one with reaction of column two. तो देखो ये एसिडिक हाइड्रोलिसिस है कि नहीं है, या हाइड्रेशन भी बोल सकते हैं ना, ठीक है। तो फर्स्ट का कौन सा हो जाएगा? डी। सेकेंड देखो P D H two hydrogenation, इसका ये हो गया फर्स्ट डी सेकेंड ए, ऐसा कहीं है, फर्स्ट डी सेकेंड ए यहां पे भी है और यहां पे भी है। अब आगे चलते हैं, अब थर्ड देखो, थर्ड क्या है? हेलोजिनेशन है, हेलोजिनेशन है, तो थर्ड का क्या आना चाहिए? बी। थर्ड का बी यहां है, थर्ड, चलो तो आंसर कौन सा हो जाएगा अपना? फोर। वैसे भी ये पॉलीमराइजेशन है, बेंजीन बनता है ना, तो पॉलीमराइजेशन ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट 81, एल्युमिनियम, आप जानते हो एल्युमिनियम कितना चार्ज दिखाता है, अगर इसका एल्युमिनियम पे क्या होता है प्लस थ्री, तो एल्युमिनियम से रिएक्शन कराओगे प्लस माइनस, तो इससे एक एल्युमिनियम से ये कितना जुड़ सकता है, पर एल्युमिनियम से कितना जुड़ सकता है थ्री, तो इसका थ्राइस बना दो बस, इसलिए तो इजी सही है। C H three C H three O और एल्युमिनियम पे चार्ज ये हो गया थ्राइस, ठीक है भाई। इसका चार्ज इधर आएगा, इसका चार्ज इधर आएगा, तो थ्राइस बनाएगा इसका, तो ये आ जाएगा। यस, नेक्स्ट देखते हैं 82, F E B R two दिया हुआ है, मेजर प्रोडक्ट चाहिए, तो क्या हो गया ये electrophilic aromatic substitution reaction. Electrophilic aromatic कौन देता है? प्लस आर ग्रुप ज्यादा देते हैं ना, तो देखो इस पर ये ये जो जुड़ा हुआ है इसका तो माइनस are होगा, इस पर क्या होगा इसका प्लस are. अब ये ऑर्थो हो गया, ये क्या हो गया पैरा। जैसे देख लो डेंसिटी क्या होगी, पैरा पे क्या होगी, ऑर्थो से ज्यादा होगी, तो बी आर पॉजिटिव जो बनेगा इसमें वो किस पर मेजरली किस पर अटैक करेगा, पैरा पे, तो आंसर कौन सा हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट, H plus डाल के हीट किया हुआ है, तो देखो इसमें H plus डालकर C H two O H, H plus डाल दोगे, लो भाई ये रिएक्शन हो गया, ये हो जाएगा कुल मिलाकर माइनस ऑफ क्या हो जाएगा यहाँ पे H two O, oxonium ion बनके ये हो गया। अब इसमें क्या हो जाता है, रिंग एक्सपेंशन। रिंग एक्सपेंशन करोगे, मान लो कैटायन इधर आया, ये इधर, अब हीट डाली रखा है आपने, H यहां से निकल जाएगा, कुल मिला क्या बन जाएगा इसमें benzene as a major product. Next Reimer Tiemann reaction, molecular weight. तो देखो फिनॉल पर, फिनॉल पर जब राइमर टाइमन कराते हो आप, C H C L three plus N A O H, ठीक है, एक्वस, तो ये क्या बना देता है, सैलिसिल्डिहाइड बनाता है, salicylaldehyde C double bond O H. अब कह रहा है कि मॉलिक्यूलर वेट इंक्रीज बाई, तो देखो यहां पे H था, एक H गया, ये एक H आ गया, ये तो बराबर ही हो गया ना। अब बढ़ा कितना फिर, 12 हो गया कार्बन का, ऑक्सीजन का कितना हो गया 16, तो ये हो गया 8 और ये हो गया 28, तो कितना बढ़ गया, इंक्रीज बाई 28। देखो भाई ये है 3 डिग्री और ये स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल भी है और ये क्या है, स्ट्रांग बेस भी है। स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल क्या देता है, SN2, strong base क्या देता है, E2, ठीक है। अब आप जानते हो SN2 में ये कितना डिग्री है, 3 डिग्री है, तो SN2 तो नहीं देगा, तो क्या इसका मैकेनिज्म आएगा, E2। अब इसको निकाल के E2 लगा दो तो कोई एल्कीन बना देगा अगल बगल में, ये बन जाएगा, ठीक है। इसमें देखो यहाँ एल्कीन बना बट कार्बन गड़बड़ है, 1 2 3 4 5, जबकि हमारे पास कार्बन कितने हैं, 4 ही है, ठीक है। तो E2 elimination because of strong base, और ये 3 डिग्री है तो SN2 तो नहीं दे सकता, इसलिए सपोर्ट किसको करेगा, वो E2 को सपोर्ट करेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 86। 86 में देखिए NaNH2 डाल रखा है, बेंजाइन मैकेनिज्म। तो बेंजाइन मैकेनिज्म दो तरह का देता है, साइन सब्स्टिट्यूशन और डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन दो देता है। तो हमें क्या देखना होता है इसमें, कार्बेनायन ना, कार्बेनायन की stability, carbanion stability only by minus I या प्लस आई इफेक्ट। तो बेंजाइन बना के कार्बेनायन की स्टेबिलिटी देख लेना है, जिसका कार्बेनायन ज्यादा स्टेबल होगा वही मेजर प्रोडक्ट देगा। तो इसमें आप देख लो ये वाला आ जाएगा मेजर प्रोडक्ट, ठीक है। Next, which of the following can give dye test. Dye test कौन देता है, प्राइमरी एरोमेटिक अमीन देता है ना। प्राइमरी एरोमेटिक अमीन पर जब N A N H two, sorry, N A N O two और एच सी एल का रिएक्शन करा देते हैं 5 डिग्री बिलो 5 डिग्री पर, तो डाइजोनियम सॉल्ट बनाता है, ठीक है। उसके बाद आप फिनॉल पर या एनिलीन पर रिएक्शन कराते हैं तो डाई बनता है। कुल मिलाकर आपको कौन देगा, कौन सा अमीन डाई टेस्ट में जा सकता है, प्राइमरी अमीन होना चाहिए, एरोमेटिक प्राइमरी अमीन। अब देखो ये अमाइड है, ये नहीं होगा, ये 2 डिग्री है, ये नहीं होगा, ये एरोमेटिक नहीं है, देखो एरोमेटिक सिर्फ ये वाला है, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, third answer. Next, Select the correct reaction. अब आप जानते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट कौन कौन देता है? Carboxylic acid, sulphonic acid, picric acid ना, यस, पैरानाइट्रोफिनॉल, फिनॉल नहीं देता है। तो देखो सल्फोनिक एसिड तो दे देगा, चलो ठीक है, करेक्ट है। अच्छा इसमें एक चीज और है, अ, इसमें क्या होता है कि ये क्यों देता है ऐसा, इसका कंसेप्ट ये है कि भाई स्ट्रांग एसिड वीक एसिड बना सकता है, but weak acid strong acid नहीं बना सकता। तो sulphonic acid is more acidic than, इसमें करेक्ट पहले तो पूछा है। तो देखो यहाँ जब एसिड बेस रिएक्शन होगा, एसिड बेस रिएक्शन होगा, ये तो बनेगा। अब ये SO2 पता नहीं कहाँ से आ गया, SO2 थोड़ी बनेगा, H2CO3 बनेगा। क्या बनेगा? H2CO3, H2CO3। तो ये तो यहाँ पे है नहीं, तो इसलिए तो ये तो इनकरेक्ट हो गया। इसमें देखो sulphonic acid is more acidic than carboxylic acid, तो स्ट्रांग वीक बना सकता है, ये स्ट्रांग हो गया और ये क्या है वीक, ये तो पॉसिबल है। फिनॉल देखो, फिनॉल से ज्यादा एसिडिक होता है कार्बोनिक एसिड, तो वीक स्ट्रांग नहीं बना सकता, ये गलत हो गया। Water is more acidic than ethyl alcohol, तो देखो वीक स्ट्रांग नहीं बना सकता है ना, तो ये भी क्या है गलत है। आंसर कौन सा अपना चला जाएगा, सेकंड आंसर, ठीक है। Which of the following does not give sodium, sodium bisulphite test कौन देता है? वो एक तो एल्डिहाइड देते हैं, ठीक है, ग्लूकोज फ्रक्टोज ये सब नहीं देता है। दूसरा कीटोन कुछ देते हैं, वही कीटोन देते हैं जिनके च-, दोनों साइड बल्कीनेस क्या हो कम हो। तो जनरली बोल दिया जाता है कि methyl generally, generally given by methylated, methylated ketones, ketones except, except acetophenone, acetophenone, acetophenone नहीं देता है, because acetophenone में एक साइड बेंजीन आ जाता है ना, तो बल्कीनेस बढ़ जाता है। और देख रहे हो आपका न्यूक्लियोफाइल भी काफी क्या है बल्कि है, तो रिएक्शन किधर फेवर करता है, बैकवर्ड डायरेक्शन। इसलिए जनरली कीटोन में कौन देता है, मिथाइलेटेड, जैसे एसीटोन दे देगा, इथाइल मिथाइल कीटोन दे देगा, बट डाई इथाइल कीटोन नहीं देगा, मिथाइल होना चाहिए। और मिथाइल में भी देखो एसिटोफिनोन नहीं दे रहा है, एसिटोफिनोन जब बनाओगे आप ना तो ये ऐसे आ जाएगा, तो ये बल्कि हो गया ना बहुत ज्यादा, तो रिएक्शन किधर चलेगा, backward direction. Next, compound A and C in the following reaction. चलो इस पर Grignard reagent C H three C double bond O H, C H three का अटैक मरवा दो इसमें, न्यूक्लियोफाइल है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हो गया, वाटर डाल दोगे, घुमा फिरा के ये क्या कर देगा, C H three C O H H और इधर आ गया सी एच थ्री, ये अपना आ गया क्या ए टू प्रोपेनॉल। अब आप देख रहे हो एच टू एस ओ फोर डाल के हीट किया हुआ है, तो एच प्लस और हीट डाल दिया, ऑक्सोनियम आयन बनेगा यहाँ पे, तो ये क्या होगा माइनस ऑफ एच टू ओ, मतलब ये ई वन मैकेनिज्म के थ्रू जाना शुरू कर देगा। तो क्या बन जाएगा यहाँ पे C H three C H double, dehydration of alcohol, dehydration of alcohol हो गया, ये बन गया। अब आप देखो हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन करोगे तो क्या देता है वो H B O, anti Markovnikov product देता है। अब ऐसे जनरली अपन बोल सकते हैं एंटी मार्कोनिकॉफ प्रोडक्ट, तो एंटी मार्कोनिकॉफ एल्कोहल देगा C H two C H two O H. ये अपना आ गया सी, ये आ गया बी। अब क्या बोला है, ए और सी के बारे में बात हो रही है सिर्फ, ए और सी। तो ए तो ये हो गया टू, यहाँ पे डबल बॉन्ड नहीं है, टू प्रोपेनॉल वन प्रोपेनॉल, आपस में क्या होंगे पोजीशन आइसोमर्स, पोजीशन आइसोमर्स, ठीक है। नेक्स्ट।